दोस्तों, आज film industry में एक नया दौर स्टार्ट हो चुका है, जहां Bollywood से ज्यादा दर्शक Tollywood फिल्मों को देखना ज्यादा पसंद कर रहे हैं और दर्शकों की इसी उम्मीदों पर खरे उतर रहे हैं। Tollywood industry के कई superstars, चाहे फिर बात अभिनेता Ramcharan की हो या Mahesh Babu की, ये South industry के ऐसे कलाकार हैं जिनकी फिल्मों को देखना दर्शक बेहद पसंद करते हैं। और भला ऐसा हो भी क्यों ना, ये फिल्मों में अपने action, stunt और romance का ऐसा मिक्सअप लगाते हैं जिसे देखने के लिए दर्शक मजबूर हो जाते हैं और इसी के चलते इनकी फिल्में box office पर ताबड़तोड़ कमाई करती हैं। यहाँ तक कि इनकी कई ऐसी फिल्में भी रहीं जो box office पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई हैं और इसी के चलते इन कलाकारों ने Bollywood industry के कई superstars को पीछे छोड़ दिया है और साथ ही looks के मामले में भी ये कलाकार कुछ कम नहीं हैं और इसलिए इनमें से कई अभिनेताओं को film industry से अपनी एक नई पहचान भी हासिल हुई है। लेकिन दोस्तों, आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको इन अभिनेताओं के बारे में नहीं बल्कि इनकी पत्नियों से रूबरू करवाने वाले हैं जो अपनी फील्ड में काफी सक्सेसफुल हो चुकी हैं और साथ ही ये दिखने में भी बेहद खूबसूरत हैं। तो देर किस बात की, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Number 5, Allu Arjun. South industry में अगर कोई स्टार अपने looks के लिए सबसे ज्यादा चर्चित है तो वो है अभिनेता Allu Arjun, जिन्हें आज पूरी film industry stylish star के नाम से पुकारती है और इन्होंने न सिर्फ अपने लुक से दर्शकों को अपना दीवाना बनाया है बल्कि अपने action और स्टंट से भी दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है। लेकिन अगर बात करें इस स्टाइलिश स्टार की पत्नी की तो इनकी पत्नी का नाम स्नेहा रेड्डी है, जिनके साथ ये साल 2011 में शादी के बंधन में बंधे थे और आज इस शादी से इनके दो बच्चे हैं जिनका नाम अल्लू अयान और अराह है। आपको बता दें कि स्नेहा रेड्डी प्रोफेशन से एक सक्सेसफुल बिजनेस वुमेन है जो केयर काउंसलर के तौर पर भी काम करती हैं और इसी के चलते ये खूब चर्चाएं भी बटोरती हैं। Number 4, junior NTR. Junior NTR south industry के एक ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्मों में काम किया है। इन्होंने अपनी एक्टिंग के दम पर आज Bollywood industry में भी अपनी खास पहचान बनाई है और इन्होंने अपने स्टंट और romance से लाखों दिलों पर राज किया है। लेकिन अगर बात करें इनकी पत्नी की तो इनकी पत्नी का नाम लक्ष्मी प्रणति है, जिनसे इन्होंने साल 2011 में शादी की थी और आज इस शादी से इनका एक प्यारा सा बेटा है जिनका नाम अभय राम है। आपको बता दें कि लक्ष्मी प्रणति प्रोफेशन से एक बिजनेस वुमन है जो स्टूडियो एन के लिए भी काम करती हैं और इसी के चलते साउथ इंडिया में इनका बहुत बड़ा नाम है। बात करें इनकी खूबसूरती की तो दिखने में बेहद खूबसूरत और स्टाइलिश हैं, जैसा कि आप इनकी तस्वीरों में भी साफ देख सकते हैं। Number 3, Nagarjuna. South industry के जाने माने अभिनेता नागार्जुन को भला कौन नहीं जानता होगा। इन्होंने न सिर्फ Tollywood बल्कि Bollywood industry को भी अपने अभिनय के दम पर एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी हैं, जिन्हें आज पूरी दुनिया में किसी पहचान की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर बात करें इनके निजी जीवन की तो आपको बता दें इन्होंने दो शादियां की हैं। इनकी पहली पत्नी का नाम लक्ष्मी दुगुबाती है, जिनसे इन्होंने साल उन्नीस सौ चौरासी में शादी की थी, पर इनकी शादी के दो साल बाद 1990 में ही इनका किसी कारणवश तलाक हो गया था, जिसके बाद इनकी लाइफ में अमला अक्किनेनी ने कदम रखा, जिनसे इन्होंने साल उन्नीस सौ बानवे में शादी की थी और आज भी दोनों साथ हैं। आपको बता दें कि अमला अक्किनेनी प्रोफेशन से एक फिल्म एक्ट्रेस हैं, जिन्होंने कई साउथ फिल्मों में काम किया है, जिनमें कारवां और मनम जैसी सुपर डुपर हिट फिल्में शामिल हैं और इसी के चलते आज उन्हें भी किसी पहचान की जरूरत नहीं है।
Number two Dhanush. Film industry की super duper hit film Raanjhanaa से लाखों करोड़ों लोगों के दिलों पर राज करने वाले एक्टर धनुष ने Tollywood industry को ढेर सारी सुपरहिट फ़िल्मों से नवाजा है, जिसमें ड्रीम्स और द डेड जैसी सुपरहिट फ़िल्में शामिल हैं और इन्होंने शोहरत के साथ साथ खूब दौलत भी हासिल की है। लेकिन अगर बात करें इस टैलेंटेड एक्टर की पत्नी की तो इन्होंने साल 2004 में south film industry famous actor Rajinikanth की बड़ी बेटी ऐश्वर्या से शादी की थी और आज इस शादी से इनके दो प्यारे बच्चे हैं, जिनका नाम यात्रा और लिंगा है। आपको बता दें कि ऐश्वर्या प्रोफेशन से एक फ़ेमस फ़िल्म डायरेक्टर हैं, जिन्होंने वाई राजा वाई जैसी कई हिट फ़िल्मों को निर्देशित किया और एक सफल मुकाम हासिल किया है। Number one Rajinikanth. South film industry के प्रभु कहे जाने वाले अभिनेता रजनीकांत ने साउथ फ़िल्मों के साथ साथ बॉलीवुड फ़िल्मों में भी अपनी दमदार अदाकारी का ज़बरदस्त रंग बिखेरा है और ये आज भी अपने एक्टिंग करियर को बरकरार रखते हुए दर्शकों से खूब तारीफें बटोर रहे हैं। अगर बात करें इस एक्टिंग के प्रभु कहे जाने वाले अभिनेता की पत्नी के बारे में तो इनकी पत्नी का नाम लता रजनीकांत है, जिनसे इन्होंने साल उन्नीस सौ इक्यासी में शादी की थी और आज इस शादी से इनकी दो बेटियाँ हैं। आपको बता दें कि लता रजनीकांत प्रोफेशन से एक फ़िल्म प्रोड्यूसर हैं, जिन्होंने टिक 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 और वल्ली जैसी कई सुपर डुपर हिट फ़िल्मों को निर्मित किया है और South industry में अपनी खास पहचान बनाई है। तो दोस्तों, आपको South industry के इन टैलेंटेड अभिनेताओं में से किस अभिनेता की पत्नी सबसे ज़्यादा स्टाइलिश लगी? आप हमें उनका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और साथ ही film industry से जुड़ी ऐसी और दिलचस्प खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।